Undivided India या akhand bharat के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो आपको विभाजन देखने को मिलेगा तो यहाँ पे देखने को मिलेगा ये इंडिया और अफ़गानिस्तान के बीच में, ठीक है। तो इंडिया और अफ़गानिस्तान के बीच में आपको देखने को मिलेगा, कब देखने को मिलेगा, यहाँ पे ये 1893 में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अफ़गानिस्तान, ठीक है, पहले ये भारत ही हुआ करता था, पाकिस्तान तो पहले नहीं बना था 1837 में। तो यहाँ पे जो पार्टीशन हुआ था यहाँ पे, या जो लाइन यहाँ पे पार्टीशन लाइन थी उसे क्या बोला जाता है, उसे ड्यूरेंड लाइन बोला जाता है, ठीक है, 2640 किलोमीटर। तो यहाँ पे जो एग्रीमेंट हुआ था ये मोर्टिमर ड्यूरेंट जो सेक्रेटरी थे ब्रिटिश इंडियन के, और यहाँ पे जो अब्दुल रहमान खान जो रूलर थे अफगानिस्तान के। एक्चुअल में क्या थे यहाँ पे अफगानिस्तान, ठीक है, पहाड़ी इलाका था, यहाँ पे ब्रिटिशर्स को कोई ज़्यादा यहाँ पे मुनाफा नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने क्या बोला कि यहाँ पे रूल करने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे इसे भारत से अलग कर दिया गया अफगानिस्तान को 1837 में, और यहाँ पे ये जो लाइन थी इसे ड्यूरेंड लाइन बोला गया। क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे 1937, ठीक है, बर्मा, या आज के समय में इसका नाम क्या है, म्यांमार, ठीक है, तो इसे यहाँ पे अलग किया गया भारत से। ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया था उसके तहत ये बात बोली गई थी, लेकिन इसे जो अलग किया गया था वो कब किया गया था, 1937 को किया गया था, ठीक है, 1937 को यहाँ पे बर्मा को यहाँ पे, ठीक है, या म्यांमार को अलग किया गया। उसके बाद 1947, ठीक है, यहाँ पे पाकिस्तान और बांग्लादेश, ठीक है, तो 1947 को पाकिस्तान को यहाँ पे भारत से अलग किया गया। रेड क्लिफ लाइन यहाँ पे खींची गई, ठीक है, यहाँ पे जो थी यहाँ पे सर सीरियल रेड क्लिफ, ठीक है, तो इनके द्वारा यहाँ पे ये लाइन को ड्रॉ किया गया था। तो यहाँ पे ये चेयरमैन थे, इनके अंडर यहाँ पे चार मेंबर और थे जो इनके अंडर काम कर रहे थे, सो इनके द्वारा यहाँ पे ये लाइन को ड्रॉ किया गया था, ठीक है। यहाँ पे जब इस समय में यहाँ पे जो वाइसरॉय थे वो कौन थे, माउंटबेटन, और यहाँ पे सीरियल रेडक्लिफ को बुलाया गया था यहाँ पे विभाजन करने के लिए। तो जब यहाँ पे ये आए, भारत के बारे में बिल्कुल भी कुछ भी नहीं जानते थे, तो इनके द्वारा यहाँ पे फिर भी विभाजन कर दिया गया, ठीक है। और इसी के साथ में यहाँ पे जो इंडिया बांग्लादेश यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, जीरो लाइन देखने को मिलेगी इनके बीच में, तो ये भी यहाँ पे इनके द्वारा।